जो कि समय सार में उनचास नंबर पर है, उसके आधार से हम चर्चा कर रहे हैं। कल की चर्चा में से एक चर्चा उसको आप नोट किया हो तो सही कर ले। कौन-कौन से ग्रंथों में ये गाथा आई है, इसकी चर्चा जो यहाँ लिखी है उसमें से पद्मनंदी पंचविंशतिका में नहीं मिली थी। और फिर कल ये कहा था कि तिलोय परिणति में भी ये गाथा है, वो चर्चा उल्टी हो गई। हम बैठे थे और खोज रहे थे क्योंकि शंका थी कि इसमें भी होना चाहिए, मूलाचार में भी होना चाहिए, और देखा था और नहीं मिली थी, लेकिन चित्त में रहा कि मिल गई, तिलोय परिणति में है। इसलिए शायद मैंने कल कहा था कि तिलोय परिणति में भी गाथा है, तिलोय परिणति में ये गाथा नहीं है। अहमेको खलु शुद्धो तो है, और भी समय सार की, नियम सार की, प्रवचन सार की बहुत सारी गाथाएं वो तिलोय परिणति के अंत में ली है, और वे सुख की चर्चा के बाद भावना की चर्चा कर रहे हैं कि उस सुख को प्राप्त करने के लिए कैसी भावना होनी चाहिए। वह आत्म भावना के संदर्भ में वो गाथाएं ली है, वो गाथा उसमें नहीं है, मूलाचार में भी नहीं है, तो है के रूप में जो नोट किया हो उसे वो ठीक कर लेवे। अभी इस उनचासवीं गाथा में खास करके अभी समय सार के प्रकरण के अनुसार जहाँ जहाँ जिस प्रकरण के अनुसार चर्चा की है वो आपको यथा प्रथम चर्चा में बता दिया गया था। इस गाथा में कौन से जीव का स्वरूप स्पष्ट कर रहे हैं? कौन से जीव का? तीन शब्द दिए थे, कौन सा? एक, टंकोत्कीर्ण और परमार्थ। किम लक्षणः असौ एकः टंकोत्कीर्णः परमार्थ जीवः। अभी भाई साहब के प्रवचन में चर्चा आ रही थी, लक्षण, स्वरूप, स्वभाव, इनका भी थोड़ा-थोड़ा अंतर होता है। यहाँ उत्थानिका में पूछा तो ये है कि किम लक्षणों असौ एकः टंकोत्कीर्णः परमार्थ जीवः, लेकिन पूरी गाथा वह लक्षण नहीं है।
पूरा लक्षण नहीं है। यदि उस पूरी गाथा में से लक्षण देखना चाहे तो कौन सा लक्षण निकलेगा? चेतना गुणम। फिर बाकी क्या है सभी? बाकी उसको स्वरूप हम कह सकते हैं, बाकी उसके स्वरूप की चर्चा की है। लक्षण तो चैतन्य गुण वाला ही है। एक टंकोत्कीर्ण परमार्थ जीव। ये परमार्थ क्या होता है? लोक में भी ये शब्द आता है, लोक में स्वार्थ और परमार्थ कहते हैं। वहां लोक में जो स्वार्थ परमार्थ कहते हैं उसका क्या अर्थ होता है? ये व्यक्ति बड़ा स्वार्थी है और ये व्यक्ति परमार्थ के लिए बहुत काम करता है। बहुत सारी पारमार्थिक संस्थाएं होती है, तो वहां परमार्थ का अर्थ क्या होगा? अच्छा, स्वार्थ माने ये व्यक्ति बड़ा स्वार्थी है, माने अपना मतलब देखता है, लौकिक दृष्टि से अपना लाभ अपना हित देखने वाला वो स्वार्थी कहलाता है। और वहां परमार्थी कौन कहलाता है? जो दूसरों के लिए कार्य करता हो, दूसरों की सेवा करता हो, दूसरों को सहयोग करता हो, दूसरों को दान देता हो, और ऐसी जो संस्था है वो दूसरों के लिए, दूसरों के उपकार में लगी वो परमार्थ, परमार्थिक कहलाती है। तो यहाँ परमार्थ जीव कौन सा? यहाँ परमार्थ का अर्थ क्या होगा? परमार्थ माने क्या? बनारसी दास जी ने सम्यक दृष्टि के स्वरूप की चर्चा करते हुए प्रारंभ के छंदों में एक छंद लिखा और उसमें स्वार्थ के साचे, परमार्थ के साचे, साचे सिद्ध साचे जैन मती है। वो साचे पर, स्वार्थ के साचे और परमार्थ के साचे, दो शब्दों का प्रयोग किया। तो स्वार्थ के साचे कौन और परमार्थ के साचे कौन? स्वार्थ क्या और परमार्थ क्या? जिसने स्वार्थ सच्चा जाना है उसी ने परमार्थ सच्चा जाना है। जिसने स्वार्थ सच्चा नहीं जाना उसने परमार्थ भी सच्चा नहीं जाना। दोनों दृष्टियों से स्व अर्थ निज आत्मा को जिसने अच्छी तरह से जान लिया है वह चूंकि अपना आत्मा सर्वोत्कृष्ट अर्थ है, इसलिए उसी ने परम अर्थ सर्वोत्कृष्ट पदार्थ उसी ने जाना। दूसरा परमार्थ का अर्थ अपन ने किया था हमारा उत्कृष्ट प्रयोजन, और उत्कृष्ट प्रयोजन है मुक्ति, वास्तविक मोक्ष परिपूर्ण वह परमार्थ, परम पुरुषार्थ, अंतिम पुरुषार्थ वह परमार्थ। तो वहां सम्यक दृष्टि को जो स्वार्थ के साचे हैं वह परमार्थ के, वो मुक्ति मार्ग को भी सच्चा साध रहे हैं, अब मोक्ष मार्ग पर भी चल रहे हैं, वही उस परमार्थ को, मुक्ति को प्राप्त कर सकेंगे।
लौकिक दृष्टि से आप कह सकते हैं जगत का सच्चा उपकार सम्यक दृष्टि ही करते हैं, बाकी तो मिथ्या दृष्टि उपकार भी करेंगे तो जैसा चौथी गाथा में कहा ना, सुध परिचिदानुभूदा सर्वसवी काम भोग बंद कहा। सारा जगत काम भोग बंधन की कथा से श्रुत परिचित और अनुभूत है। और उसकी टीका में अमृतचंद्र आचार्य लिख रहे हैं, स्वयं तो श्रुत परिचित अनुभूत है ही और दूसरों के लिए आचार्यत्व करता है। जिसने जगत में बाह्य पदार्थों में सुख मान लिया है, उसी में अपना हित समझ लिया है, वह जगत का हित भी करने का प्रयास करेगा, दूसरों को मदद सहयोग भी करेगा, यही सहयोग करेगा। लेकिन सम्यक दृष्टि ने यथार्थ जान लिया है, इसलिए वह सहयोग भी करेगा तो ये मुक्ति के मार्ग पर कैसे लगे इसका सहयोग करेगा। इसलिए उस दृष्टि से भी वे ही परमार्थ के सच्चे हैं। दूसरा एक शब्द दिया, एक लक्षण आप बताओ, तो एक तो बदलना नहीं। दूसरा एक जीव, तो एक जीव क्या होता है? जीव अनेक होते हैं क्या? भिन्न जीवों की अपेक्षा से तो अनेक होते ही है। जैसे अपन आत्मा परमात्मा का पाठ पढ़ते हैं तब ये प्रश्न करते हैं, आत्मा कितने प्रकार के होते हैं? आत्मा कितने प्रकार के? क्या उत्तर देते हैं? आत्मा एक, और बहिरात्मा अंतरात्मा परमात्मा क्या है? अवस्था की अपेक्षा से भेद किए। ऐसे ही हम उस जीव का स्वरूप जानना चाहते हैं जो न संसारी है न मुक्त है, न त्रस है न स्थावर है। फिर स्थावर में भी पृथ्वी जल अग्नि वायु, माने ऐसे भेद होते चले जाएंगे ना, वो वो अनेक हुआ, वो नहीं चाहिए। मूल जीव का स्वरूप क्या है? इसलिए वह एक जीव टंकोत्कीर्ण बदले नहीं पुनः पुनः, और परमार्थ उत्कृष्ट स्वरूप की प्राप्ति जिससे होती हो, ऐसे परमार्थ जीव का क्या स्वरूप है, ये कहते हैं। स्वाध्याय और अध्ययन की बात भी अपन ने की थी। muniraj कभी स्वाध्याय से अध्ययन की तरफ आते हैं, कभी अध्ययन से स्वाध्याय की तरफ जाते हैं, क्योंकि उनके स्वरूप में लिखा हुआ है ज्ञान ध्यान तपो रक्त तपस्वी स प्रशस्यते। ज्ञान ध्यान जब उसके स्वरूप के विचार में विकल्पात्मक लगते हैं तब ज्ञान में है, और उसके स्वरूप को समझकर अच्छी तरह से उसमें निर्विकल्प अनुभूति में पहुँचते हैं तब ध्यान में पहुँचते हैं। ये गाथा लिखते हुए, टीका लिखते हुए क्या वो लिखने में ही लगे होंगे, लगातार लिखने में लगे होंगे? वो बहुत बार चित्र बनता है ना, अभी तो यहाँ जो चित्र बना हुआ है वो kundkund आचार्य देव का है ना, इधर है kundkund आचार्य है ना, इधर वे kundkund आचार्य, अभी तो वो ऐसा लिखते हुए दिखाया है, ठीक है ना। और बहुत जगह चित्र देखे होंगे कि वो कलम हाथ में है और कलम ऐसे पकड़े हुए हैं, शास्त्र है नीचे है और कलम ऐसे है। तो शास्त्र लिखने में तो ये स्टाइल होना चाहिए, लिख रहे हैं, फिर ऐसे ऐसे कलम पकड़ के थोड़ी लिखते इतनी दूर से, तो फिर वह वो कलम वहां पकड़ के क्या कर रहे हैं, लिख रहे हैं, और लिखते लिखते ध्यान में चले गए, चले गए तो कलम वहीं की वहीं रह गई। और फिर जब विकल्प की दशा में आएंगे, लिखना है तो फिर लिखने लगेंगे और फिर रुक जाएगी। ये ज्ञान ध्यान, ज्ञान ध्यान ये चलता रहता है। kundkund आचार्य की गाथा अमृतचंद्र आचार्य के समक्ष है। ये गाथा है ना, चलो अपन पाठ करते हैं पहले गाथा पद्यानुवाद के साथ में बोलिए।
रसमरु गन्धम् अवत्तं चेदणागुणमसद्दं जाण अलिङ्गग्रहणं जीवमनिडिट्ठसन्ठाणं चैतन्यगुणमय aatma अव्यक्त अरस रूप है। जानो अलिंग ग्रहण इसे यह अनिर्दिष्ट अशब्द है।
ये गाथा kundkund आचार्य की अमृतचंद्र आचार्य ने पढ़ी। फिर जब ये टीका लिखने प्रारंभ की होगी उसके पहले कितनी बार इस गाथा में डूबे होंगे, कितनी बार इस गाथा में उतरे होंगे। अब वो अरसम अरुवम वो गाथा जैसे अब जरूरी थोड़ी कि बोली ही जाए, चिंतन में चल रही है। अब वो चिंतन जब वह स्वयं के लिए कर रहे, स्वयं उतर रहे हैं, तब स्वाध्याय। और फिर जब ये लिखते हुए दादा कलशों के संदर्भ में कहते हैं ना, आत्मख्याति टीका एक काव्य की जो विशेष शैली है, कौन सी शैली? चंपू काव्य कहलाता है। क्या होता है चंपू काव्य? गद्य पद्य में। तो ये टीका गद्य भी है और पद्य भी है। तो गद्य कब लिखते हैं और पद्य कब लिखते हैं वे? जब बुद्धि पक्ष हावी होता है तब वे गद्य लिखते हैं, और जब हृदय पक्ष हावी होता है तब वे पद्य लिखते हैं। अब वो पद्य लिखने की भावना अर्थात उसी विषय को अंदर में और चिंतन में लेना चाहते हैं, लेकिन जब गद्य में लिखने लगते हैं तो तर्क वितर्क हेतु दृष्टांत वे, वे सब आने लगते हैं। अब ये, ये जब पड़ा होगा, चित्त में चल रहा होगा, मैं कह रहा हूँ कि वो स्वाध्याय, और जब अभी ये टीका लिखना प्रारंभ किया होगा तो वो ज्ञान में आकर के अध्ययन में, उसके अध्ययन से चिंतन में लगे होंगे। हमें भी इसी तरह से अध्ययन तो बहुत कर लेते हैं, लेकिन स्वाध्याय की तरफ नहीं बढ़ते हैं, उसे हम अपने साथ नहीं जोड़ते हैं। अपने साथ जोड़ना चाहिए। दो शब्द, दो वाक्य बहुत अच्छे लगे। एक होता है कलेक्शन ऑफ नॉलेज और connection of knowledge. Collection of knowledge माने हम ये, ये अध्ययन जब करते हैं ना, तब वो कलेक्शन करते हैं, कहाँ क्या लिखा, कैसे लिखा। अब अपन ने भी ये गाथा कहाँ कहाँ आई है, कैसे आई है, अब ये, ये सब कलेक्शन कर लिया ना, लेकिन कनेक्शन किया कि नहीं किया। कनेक्शन माने तो उससे जुड़े कि नहीं जुड़े। ज्ञान स्वरूप हमारा है तो उस ज्ञान से हमारा जुड़ान हुआ कि नहीं हुआ, उससे हम जुड़ रहे कि नहीं। जिस आत्मा का स्वरूप हमारे ज्ञान में आया है उससे हम जुड़ रहे कि नहीं जुड़ रहे हैं। मात्र कलेक्शन कर रहे हैं तो अध्ययन है, और कनेक्शन कर रहे हैं तो स्वाध्याय है। और भी विषयों के लिए, किसी भी विषय को आप, टोडरमल जी यहाँ तक कहते हैं, न्याय व्याकरण आदि का भी थोड़ा बहुत अभ्यास होना चाहिए।
तो कोई स्वाध्यायी कहे कि न्याय व्याकरण आदि का अभ्यास करेंगे तो क्या स्वाध्याय के लिए क्या उपयोगी है? लेकिन वो न्याय व्याकरण पढ़ करके व्याकरण के कारण से शब्द के क्या विशेष अर्थ निकले और उस विशेष अर्थ से अपने भावों का पोषण कर रहा है तो वो स्वाध्याय के लिए हुआ। और न्याय में भी नयों के भेद प्रभेद से स्वरूप समझ करके उसे अपने स्वरूप की तरफ जोड़ता है, तब वो स्वाध्याय के लिए कारण बनेगा। लेकिन अकेले बस जानना है, विस्तार में जाना है, तो फिर अध्ययन मात्र होकर के रहेगा। मैं तो विद्यार्थियों से कहता हूँ, आपका संस्कृत पढ़ना भी स्वाध्याय में है, लेकिन कब? जब ये संस्कृत पढ़ करके मूल ग्रंथ की टीका मूल से हम पढ़ सके, समझ सके, तब वह हमारे लिए, वह भी स्वाध्याय में शामिल होगी, वो निरर्थक नहीं जाएगी। लेकिन वो भाषा पढ़ते समय भी भावना यही रहे, हम इस भाषा में सिद्ध हस्त होकर के मूल गाथा, मूल टीका मूल से पढ़ने का और उसका भाव लेने का प्रयास करेंगे, तो वह भी इसके लिए उपयोगी हो सकती है। अमृतचंद्राचार्य अरसम इसका विचार कर रहे होंगे। मैं ये भी कहता हूं, एक तो दवाई की गोली खाना होती है और एक बच्चों की टॉफी वाली गोलियां होती है। दवाई की गोली कैसे खाई जाती है और टॉफी वाली गोलियां कैसे खाई जाती है। मैं टॉफी खाने का कोई वो नहीं कर रहा हूं, सिर्फ उदाहरण के लिए कह रहा हूं। दवाई की गोली कैसे खाते हैं? दवाई की गोली वो जबान पर रखी है, है ना, और पानी बहुत से लोग तो जबान पर भी नहीं रखते हैं, जबान की भी बिल्कुल गले में, क्यों? कहीं थोड़ा बहुत भी कड़वी होगी तो स्वाद नहीं आवे, वहां अंदर रखी और पानी के घूंट के साथ में निगल गए। और बच्चों को कभी टॉफी खाते हुए देखना कैसे खाते हैं, वह जब तक वह पूरा रस कस नहीं निकले तब तक चूसते रहते हैं, चूसते रहते हैं। ऐसे ये ये गाथाओं को भी इतनी विस्तृत टीका लिखी होगी अमृतचंद्र आचार्य ने, तब ये गाथा दवाई की गोली की तरह निगल ली होगी कि टॉफी की तरह आराम से कितनी कितनी देर तक उनके चिंतन में चलती रही होगी।
अरसम, ये विचार आया होगा, तब वो विचार कर रहे हैं कि अरस क्यों है, क्यों अरस है। अब उसके छह हेतु उनके ख्याल में आए, वो छह हेतु यहाँ पर दे रहे हैं। चलिए, पहला हेतु क्या दिया है? यह खलु पुद्गल द्रव्यात अन्यत्वेन अविद्यमान रस गुणत्वात्। ये आत्मा को रस वाला कब कहा जा सकता है? कि उसमें रस गुण हो तो कहा जा सकता है। अभी भोजनालय में आप चाय पीने जाएं, खाना खाने जाएं, तो दूध, चाय दूध लेते हैं, तो एक मीठा दूध है और एक फीका दूध है। खाना खाने गए, एक क्या है, मिर्ची वाली दाल है, एक बिना मिर्ची वाली दाल है, तीखी दाल है, एक फीकी दाल है। अब वो मीठा दूध और फीका दूध, ये दूध मीठा कैसे है और ये दूध फीका कैसे है, क्यों है? इस दूध को मीठा कह रहे हैं और इस दूध को फीका कह रहे हैं, क्यों कह रहे हैं? क्योंकि इस दूध में शक्कर है इसलिए मीठी है, और इस दूध में शक्कर नहीं है इसलिए वह फीकी है। ये दाल तीखी है और ये दाल फीकी है, ये दाल तीखी क्यों है? इस दाल में मिर्ची है। माने वो उस रूप कहने के लिए उसमें वह होना जरूरी है ना। तो आत्मा को रस वाला कहना है, आत्मा को रस वाला, अरस नहीं कहना, रस वाला कहना है। तो कब कहा जा सकता है कि उसमें रस गुण हो? अब आत्मा में रस गुण डालना हो तो फिर क्या करना पड़ेगा? दूध को मीठा करना है तो क्या किया कि जिसमें मिठास है वो मीठा शक, मीठी शक्कर उसमें डाली। आत्मा को सरस करना है तो जिसमें रस गुण है उसे आत्मा में मिलाना पड़ेगा। तो रस गुण किसमें है? ये पुद्गल द्रव्य में है। तो पुद्गल द्रव्य में रस गुण है तो पुद्गल द्रव्य मिला दिया जाए जीव में तो रस वाला हो सकता है, लेकिन पुद्गल द्रव्याद अन्यत्वेन, लेकिन ये जीव है वह पुद्गल द्रव्य से अन्य है, भिन्न है। अब यहाँ वो उस बारीकी में नहीं जाना कि अन्यत्व है कि भिन्नत्व है, पृथकत्व है, या अन्य का अर्थ पृथक भिन्नता के अर्थ में ही लेना। अन्यता और पृथकता में क्या अंतर दिया प्रवचन सार में? जिनके प्रदेश भिन्न है उनको पृथक पृथक कहा, लेकिन जिनके प्रदेश भिन्न नहीं है, संज्ञा संख्या लक्षण प्रयोजन इसकी अपेक्षा से भेद किया गया है, ऐसे एक ही द्रव्य के गुण पर्याय परस्पर में उनमें जो भिन्नता है उसको अन्यत्व कहते हैं, और दो द्रव्यों की भिन्नता को पृथकत्व कहते हैं।
लेकिन यहाँ अन्य शब्द जो है वो पृथकता के अर्थ में लिया है। तो जीव पुद्गल द्रव्य से अन्य है, इसलिए उसमें रस गुण नहीं है, अविद्यमान रस गुणत्वात्, रस गुण ही विद्यमान नहीं है तो फिर रस वाला कैसे कह सकते हैं? पुद्गल द्रव्य से अन्य है ये बात तो ठीक है, लेकिन पुद्गल द्रव्य पूरा नहीं मिला हो, अकेला उसका रस गुण आ जाए तो, अकेला रस गुण आया तब तो रस वाला कह सकते हैं, पूरा द्रव्य मिलाने की जरूरत नहीं है, अकेला रस गुण आ जाए तो। दूसरा हेतु इसीलिए देते हैं, पुद्गल द्रव्य गुणेभ्यो भिन्नत्वेन स्वयं अरस गुणत्वात्। पुद्गल द्रव्य के गुणों से भी भिन्न है, इसलिए स्वयं अरस गुण है। दोनों बातें कहना चाहते हैं, न जीव में रस गुण है, न स्वयं जीव रस गुण है, माने इसमें रस गुण नहीं है और ये भी रस गुण वाला नहीं है। इसमें रस गुण क्यों नहीं है? क्योंकि पुद्गल द्रव्य से भिन्न है। और स्वयं रस गुण क्यों नहीं है? क्योंकि पुद्गल का गुण है, जीव में गुण नहीं है, इसलिए स्वयं रस गुण भी नहीं है। द्रव्य को भिन्न किया तो गुण को भिन्न करने की क्या आवश्यकता है? कदाचित ऐसा लगता है ना, वो मराठी कहावत है, मैं अनेकों बार सुनाता हूँ। लोक में ऐसा कहते हैं कि यदि दो बैल पास पास में बाँध दिए जावे ना, तो उनमें क्या होता है? तो मराठी में ऐसी कहावत है, वो ढोळ्यापाशी पवळा बांधला, वान नाही पण गुण लागला। वो सुमेर जी बेलोकर सुन समझ गए होंगे। माने धोला और पीला, बैलों के भी वर्ण, वर्ण होते हैं ना, एक सफेद बैल हो, एक थोड़ा पीला वाला बैल हो, ऐसे दो कलर वाले बैल हो, और दोनों को एक साथ एक जगह बाँध दिए जाए, एक जगह रखे जाए, तो कहते हैं वो धोला माने सफेद वाला है ना, वो पीला नहीं होगा, वो पीला है वह धोला नहीं होगा। वान वर्ण तो नहीं लगा परस्पर में, लेकिन गुण लग गया कहते हैं। ये कौन सा गुण लगा? एक बैल बिल्कुल सीधा साधा और दूसरा बैल जो है थोड़ा वो तेज था, क्या मरखड़ा बोलते हैं, सींग दिखाने वाला, हाँ? वो सींग मारता है, ऐसा तेज था। अब उन दोनों को एक साथ बाँध दिया, क्या हुआ होगा? वो सींग दिखाने वाला है ना, वो सीधा हो गया होगा। हाँ? क्या पता, दुनिया में बुरी आदतें बहुत जल्दी ग्रहण हो जाती है, और ये पशुओं में भी होता होगा।
अब वो कहते हैं कि वो दूसरा जो सीधा साधा बैल था ना, वो भी सींग दिखाने लग गया। क्या मतलब कि वो वर्ण तो नहीं आया, लेकिन वो सींग दिखाने वाला गुण उसमें आ गया। तो ऐसा रहते रहते गुण आ गया होगा तो, तो गुण भी नहीं आता है। कल कहा था ना टोडरमल जी, भले ही मोक्ष मार्ग प्रकाशक में कर्म से अनादि बंधन की बात कर रहे हो, लेकिन अंत में ये कहते हैं भले ही जीव अनादि से कर्म बंधन सहित है, लेकिन कर्म का एक परमाणु भी चेतन नहीं हुआ और आत्मा का एक प्रदेश भी जड़ नहीं हुआ। इसका मतलब एक में कदाचित हुए, एक क्षेत्राव का संबंध को प्राप्त तो हुए होंगे, लेकिन वे गुण इसमें नहीं आए। चैतन्य आत्मा चैतन्य रूप ही रहा, जड़ कर्म जड़ रूप ही रहे, क्योंकि गुण एक दूसरे को नहीं दे सकते हैं। गुण से गुणांतर संक्रमित नहीं होते हैं। कर्ता कर्म अधिकार में आगे कहा है, एक द्रव्य दूसरे द्रव्य का कर्ता क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि द्रव्य से द्रव्यांतर, गुण से गुणांतर संक्रमण नहीं होता है। यदि जीव अपने गुणों का संक्रमण पुद्गल में करे तो पुद्गल का कर्ता बन सके, पुद्गल का संक्रमण गुणों का अपने में हो तो कर्ता बन सके, नहीं कर सकते। इसलिए पुद्गल द्रव्य गुणेभ्यो भिन्नत्वेन स्वयं अरस गुणत्वा, स्वयं भी अरस गुण वाला है। ठीक है, हमें न हम पुद्गल द्रव्य है, न पुद्गल द्रव्य के गुण है, इसलिए उनसे भिन्न है, लेकिन कुछ तो संबंध होना चाहिए। लोक में एक संबंध कहा जाता है बादरायण संबंध। बादरायण क्या होता है? बादरायण संबंध, बादरायण संबंध क्या होता है? वो मैं अर्थ निकाल के देखने की कोशिश की। बोले खींच तान करके संबंध निकाला, किसी से खींच तान करके संबंध बिठाना, उसको बादरायण संबंध कहते हैं। और खींच तान के संबंध बिठाना उसे बादरायण संबंध क्यों कहते होंगे? दादा से उदाहरण सुना होगा आपने। दो व्यक्ति जा रहे थे कहीं और आगे बहुत दूर तक जाना था, एक गांव बीच में पड़ा, उन्हें प्यास लगी, अब पानी पीना है, तो कहाँ पानी पे? कोई इस गांव में परिचित है क्या? कोई रिश्तेदार, कोई परिचय वाला कोई है क्या? बोले नहीं, कोई नहीं है। तो जा रहे थे तो बोले हाँ ये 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 घर है ना, ये हमारा रिश्तेदार है। तो अभी तो बात कर रहे थे जब कहा कि कोई रिश्तेदार नहीं है, अब ये कहाँ से रिश्तेदार तुम्हारा निकला? क्या संबंध है तुम्हारा इससे कि बादरायण संबंध है? ये क्या हुआ, बादरायण संबंध कौन सा हो गया भाई?
तो गया उसके घर पर खटखटाया, अरे भाई साहब, अरे आप तो हमारे संबंधी हो। बोले कौन संबंधी भाई? अरे मेरे घर के सामने भी बदरी का वृक्ष है। बदरी माने बदरी क्या कहलाती है? बेर, बेर का पेड़ है। मेरे घर के सामने भी बदरी का पेड़ है और तुम्हारे घर के सामने भी बदरी का पेड़ है, तो दोनों समान हो गए ना, इसलिए संबंधी है। तो ऐसा संबंध निकाला, वो बदरी के वृक्ष से संबंध बिठाया, इसलिए क्या कहलाया? बादरायण संबंध कहलाया। माने कैसे भी खींच तान करके संबंध बिठाना। हमें रस के साथ संबंध जोड़ने में क्या रस है, लेकिन है अनादिकाल से इसी के साथ रह रहे हैं, तो कोई तो संबंध होना चाहिए। ठीक है, हमारे में पुद्गल रस गुण नहीं है, हम स्वयं रस गुण नहीं है, लेकिन रस चखते तो है ना। रस चखते हैं कि नहीं चखते हैं? तो रस हम चखते हैं तो हो गए रस वाले। तो कहते हैं रस चखते हो ना, अब उसका भी खुलासा करते हैं। चखते हो रस, यहाँ किससे चखते हो? देखिए, पुद्गल द्रव्य स्वामित्व अभावात द्रव्येंद्रिय अवष्टंबेन अरसनात्। अरे रस को नहीं चखते हो, कैसे नहीं चखते हो? पुद्गल द्रव्येंद्रिय अवष्टंबेन, द्रव्येंद्रिय के अवलंबन से रस को, अभी तो हम अपने ऊपर घटित कर रहे थे, इसलिए मैं रस को नहीं चखता हूं। यहाँ सामान्य रूप जीव की बात लेते हैं, आत्मा रस को नहीं चखता, द्रव्येंद्रिय के अवलंबन से रस को नहीं चखता। अकेला इतना वाक्य पढ़े, द्रव्येंद्रिय अवष्टंबेन अरसनात्, द्रव्येंद्रिय के अवलंबन से रस को नहीं चखता, तो फिर किससे चखता है रस को? रस को चखने वाली द्रव्येंद्रिय कौन सी है? रसना इंद्रिय ना, वो रसनेन्द्रिय से रस को नहीं चखता, तो फिर क्या कर्णेंद्रिय से चखता है? काय से चखता है? द्रव्येंद्रिय, द्रव्येंद्रिय से तो चखेगा ना। अच्छा, इंद्रिया किसे कहते हैं? शरीर के चिन्ह विशेष। अकेला कैसे चिन्ह विशेष शरीर के? जो स्पर्श रस गंध वर्ण का ज्ञान कराने में निमित्त हो, तो रस का ज्ञान कराने में निमित्त ये रसनेन्द्रिय है ना। हम रस को किससे चखते हैं कि रसनेन्द्रिय से चखते हैं। लेकिन यहाँ तो कह रहे हैं कि द्रव्येंद्रिय अवष्टंबेन अरसनात्, मैं द्रव्येंद्रिय के अवलंबन से रस को नहीं चखता, तो फिर कैसे चखते हो?
चखता तो हूं द्रव्य रसनेन्द्रिय से ना। अभी आपसे कहा जाए थोड़ा ही चख करके देखना, तो क्या करते हो? मुंह में लेकर के जबान से ही चखते हो ना, तो चखना तो इसी से होता है ना। तो फिर निषेध क्यों कर रहे हैं? निषेध इस रूप में कर रहे हैं, जिस द्रव्येंद्रिय से चख रहे हो वह द्रव्येंद्रिय तुम्हारी है कि नहीं है? कहते हो तुम्हारी है ही नहीं, तो उस द्रव्येंद्रिय से मैं चखता हूं इसलिए रस के साथ मेरा संबंध है, ये कहना कहां से ठीक है? क्यों द्रव्येंद्रिय मेरी नहीं है? क्यों नहीं द्रव्येंद्रिय? पुद्गल द्रव्य स्वामित्व अभावात, क्योंकि पुद्गल द्रव्य के स्वामी पने का, मैं पुद्गल द्रव्य का स्वामी नहीं हूं, तो पुद्गल द्रव्य का स्वामी नहीं होने से द्रव्येंद्रिय से नहीं चखने से क्या संबंध है? क्योंकि द्रव्येंद्रियां क्या है, किससे बनी हुई है? तत्वार्थ सूत्र में क्या दिया द्रव्येंद्रिय के लिए? निवृत्ति उपकरणे द्रव्येंद्रियम, लब्धुपयोगो भावेंद्रियम आगे आएगी। निवृत्ति और उपकरण, निवृत्ति उपकरण क्या है? और पीछे निश्चय स्तुति में जो पहले प्रकार की स्तुति आई ना, पहले प्रकार की निश्चय स्तुति, अब अपन सीधे उनचास में आगे, पीछे अभी इकतीस बत्तीस तैतीस गाथा नहीं हुई। अब जो इकतीस बत्तीस तैतीस गाथा पढ़ते हुए यहाँ आएंगे ना, तो वहां पहली निश्चय स्तुति जितेंद्रिय जिन वाली है, इंद्रियों को जीत कर। और इंद्रियों को जीतने में इंद्रियां कौन कौन सी ली? द्रव्येंद्रिय, भावेंद्रिय और इंद्रिय के विषय, उनको भी इंद्रिय में लिया। और जब द्रव्येंद्रिय से भिन्नता की बात की गई, तब शरीर परिणाम को प्राप्त द्रव्येंद्रियां। द्रव्येंद्रियां क्या है कि शरीर परिणाम को प्राप्त द्रव्येंद्रियां, और अपने चैतन्य स्वभाव के अवलंबन से उन्हें भिन्न जाना, तो शरीर परिणाम को प्राप्त है ना। और शरीर परिणाम से पहले अनादि बंध, उसको भी याद किया। थोड़ा निकाल करके देख लीजिए इकतीसवीं गाथा, इकतीसवीं गाथा की टीका की पहली पंक्ति। ग्रंथ है वो देख लेंगे, आपके इस पे भी लाने की कोशिश कर रहे हैं वो, तब तक आ जाएगा जब तक अपन पढ़ लेते हैं। यह खलु निरवधि बंध पर्याय वशेन प्रत्यस्तमित समस्त स्वपर विभागानि निर्मल भेदाभ्यास कौशल उपलब्ध अंतस्फुट अति सूक्ष्म चित स्वभाव अवष्टंब बलेन शरीर परिणाम आपन्नानि द्रव्येन्द्रियाणि। शरीर परिणाम आपन्नानि द्रव्येन्द्रियाणि, शरीर परिणाम को प्राप्त द्रव्येंद्रिया। और शरीर किससे बना हुआ है?
नो कर्म से, है ना, नो कर्म आहार वर्गणा से, आहार वर्गणा से बना हुआ इसलिए पुद्गल द्रव्य का है। निरवधि बंध पर्याय वशेण, अनादिकाल से बंध सहित है, उसमें शरीर का बंध भी है। बने पुद्गल से बना हुआ शरीर और शरीर परिणाम को प्राप्त द्रव्येंद्रियां, द्रव्येंद्रियों का स्वामी कौन है, किसकी द्रव्येंद्रियां हैं? तो पुद्गल द्रव्य की है। और पुद्गल द्रव्य का मैं स्वामी नहीं हूं, वो पुद्गल द्रव्य की है, उसका स्वामी मैं नहीं हूं, इसलिए द्रव्येंद्रियों का स्वामी मैं नहीं हूं। इसलिए यदि वह द्रव्येंद्रियों से चखा गया है तो मैंने नहीं चखा, क्योंकि द्रव्येंद्रियों का स्वामित्व मेरा नहीं है। जिसका जो स्वामित्व होता है ना, उसके ऊपर उस कर्तृत्व का दोष भी आता है। लोक में भी गाड़ी आपके नाम पर हो और एक्सीडेंट हो जाए तो सबसे पहले किसको पकड़ा जाता है? वो आपका नंबर देखा जाएगा और नंबर से क्या निकलेगा, गाड़ी किसकी है। कि वो चला रहा था, वो चला रहा था, उसका भी दोष होगा, लेकिन किसके नाम है तो आप, आप भी अपराधी में शामिल हो जाओगे। कोई अवैध चोरी का माल आपके घर में पकड़ा गया तो फिर जो गलती से भी रखा गया हो, किराएदार भी हो, तब भी आपके ऊपर भी कुछ दोष आएगा, क्यों? आप उसके स्वामी हो। ऐसे ही द्रव्येंद्रिय के अवलंबन से रस चखने वाली बात होती तो कहते तब होती जब द्रव्येंद्रियों का स्वामीपना मेरा होता, लेकिन द्रव्येंद्रियों का स्वामीपना भी मेरा नहीं है, इसलिए द्रव्येंद्रियों के अवलंबन से भी रस नहीं चखता। ठीक है, द्रव्येंद्रिया तो वैसे भी जड़ है, ये तो जीव अजीव पाठ में भी बताया ना, आंखें देखती है, कान सुनते हैं, जबान चखती है, जबान चखती है ना, नहीं चखती है। और यदि जबान चखती हो, इंद्रियां, इंद्रियों से ज्ञान होता हो, क्या तर्क दिया वहां पर? क्या तर्क दिया? यदि इंद्रियों से ज्ञान होता हो तो मुर्दे को भी ज्ञान होना चाहिए। इसका अर्थ इंद्रियों के माध्यम से ज्ञान नहीं होता, द्रव्येंद्रियों से नहीं होता है, तो द्रव्येंद्रियों से रस नहीं चखता, इसलिए अरस हूं। तो फिर भावेंद्रियां तो है ना, जिससे मैं चख सकता हूं, उसके भावेंद्रिय क्या है? लब्धि उपयोगो भावेंद्रियम, लब्धि और उपयोग वो भावेंद्रिय है। लेकिन कहते वो भावेंद्रिय तो हमारा है ना, द्रव्येंद्रिय तो नहीं है, तो जड़ पुद्गल की अवस्था है, तो भावेंद्रिय तो है ना। कहते भावेंद्रिय क्या है? ये क्षयोपशम है। अब उसका निषेध करते हैं।
स्वभावतः क्षायोपशमिक भाव अभावात भावेंद्रिय अवलंबेन अरसनात्। हमें तो जोड़ना है कैसे न कैसे, रस को चखता हूं ना, कैसे भी तो चखता हूं, द्रव्येंद्रिय से नहीं तो भावेंद्रिय से तो चखता हूं। कहले भावेंद्रिय पर भी विचार करो, भावेंद्रिय तुम्हारी है क्या? कि भावेंद्रिय भी हमारी नहीं है, क्योंकि भावेंद्रिय कैसी है? क्षायोपशमिक रूप है। और क्षायोपशमिक पांच प्रकार के भावों की अभी बात भी आ रही थी ना, पांच प्रकार के भाव कौन कौन से? इसमें से हमारा स्वभाव कौन सा है? औदयिक, औपशमिक, क्षायोपशमिक, क्षायिक और पारिणामिक। इसमें हमारा स्वभाव कौन सा है? तो पारिणामिक स्वभाव है। स्वभावतः स्वभाव की दृष्टि से देखा जाए, जब हम पारिणामिक स्वभाव वाले हैं तो क्षायोपशमिक भाव भी हमारा स्वभाव नहीं है। तो जिस भावेंद्रिय से चखने की बात कर रहे हो वो भावेंद्रिय भी हमारी नहीं है, इसलिए मैं भावेंद्रिय से भी रस को नहीं चखता। तो कहाँ जानता नहीं हूं, ये खट्टा मीठा होता है, ये रस हमारे जानने में नहीं आता है क्या? आता है ना, जानते तो है। यदि हम जानते हैं तो फिर रस के साथ कोई ना कोई संबंध तो हुआ। अभी तक तो न द्रव्येंद्रिय से चखते हैं, न भावेंद्रिय से चखते हैं, नहीं चखते हैं, इस रूप में निषेध किया। तो फिर चखते ही नहीं क्या रस को? चखते माने जानना, रस को जानते ही नहीं क्या? जानते तो है। यदि हम रस को जानते हैं तो फिर रस से संबंध हमारा हो गया। अब जानने पर संबंध होता है कि नहीं होता है, ये दो बोल और है, ये दो बोल की चर्चा अपन अभी कल करेंगे। इस बीच में जो तीसरे बोल की चर्चा आई ना, तीसरा बोल, चौथा, चौथा बोल कौन सा आया? क्षायोपशमिक भाव के अभाव के कारण से भावेंद्रिय के अवलंबन से भी रस नहीं चखता। इसके संदर्भ में गुरुदेव का जो उद्धरण आया है उसे पढ़ करके आज की चर्चा अपन पूरी करते हैं। कल और सूक्ष्मता की तरफ जाएंगे, ठीक है ना। और कल अभी तो कितने बोल पूरे हो जाएंगे? चार बोल पूरे हुए। कल कितने बोल पूरे करेंगे मालूम है? कल अपन पूरे बोल करेंगे तीस, तीस बोल एक साथ पूरे करेंगे, बल्कि तीस बोल पूरे करके और आगे की तरफ और बढ़ने की कोशिश करेंगे। तीस कैसे पूरे होंगे? जब अरस वाले छह ख्याल में आ जाएंगे तो फिर अरूप, अगंध, अस्पर्श और अशब्द के तत्काल ख्याल में आ जाएंगे। जिनके पास अनुशीलन है वे पेज नंबर चार सौ छह निकाल लें।
कल मैंने ये भी कहा था ना, स्थूलता से सूक्ष्मता की ओर जा रहे हैं, और यहाँ तीसरे और चौथे बोल की भी सूक्ष्मता की बात करते हैं। और इसमें खास करके मुझे क्षयोपशम शब्द जो आया उसके गुरुदेव ने चार अर्थ किए, चार अर्थ की तरफ ध्यान दिलाना है। आ गया सामने। यह चतुर्थ बोल तीसरे बोल से अधिक सूक्ष्म है। अपने स्वभाव की दृष्टि से, अर्थात त्रिकाली शुद्ध ज्ञायक भाव दृष्टि, ज्ञायक भाव की दृष्टि से देखे तो आत्मा में क्षोपशम भाव का भी अभाव है। क्षोपशम भाव नहीं है अपने में। अभी हमारे पास क्षोपशम भाव है कि नहीं है? है तो फिर अभाव कैसे कह रहे हैं? क्षोपशम भाव है लेकिन स्वभाव में नहीं है, वह हमारा स्वभाव नहीं है। क्या है क्षोपशम भाव? रस को जानने का वर्तमान ज्ञान का विकास, रस को जानने की वर्तमान ज्ञान शक्ति, रस को जानने में अटकने वाला ज्ञान और एक रस में प्रवृत्त होने वाला ज्ञान, ये सब क्षयोपशमिक भाव हैं। अभी चार चार बातें क्यों की अलग अलग? रस को जानने का वर्तमान ज्ञान का विकास और रस को जानने की वर्तमान ज्ञान शक्ति, वो उसके आप लब्धि उपयोगों से जोड़ दीजिए इसे, लब्धि और उपयोग। हमारे, हमें संगी पंचेंद्रिय है ना, तो संगी पंचेंद्रिय है तो स्पर्शनेन्द्रिय, रसनेन्द्रिय, घ्राणेन्द्रिय, चक्षुरेंद्रिय, वो दो इंद्रिय में ही रसनेन्द्रिय आ गई वैसे, या रस की बात चल रही है इसलिए रसनेन्द्रिय से जोड़ा जाए। तो उस इंद्रिय संबंधी जानने की शक्ति हुई है, हमारे ज्ञान का विकास इतना हुआ है तो उतनी लब्धि हमारे पास में है। और वर्तमान में उसी रस को जानने में हम प्रवृत्त हो रहे हैं तो उस समय उपयोग है। और तीसरा क्षयोपशम ज्ञान, पुनः उस इकतीसवीं गाथा की टीका में जाओगे ना तो वहां क्षयोपशम ज्ञान का निषेध इस रूप में किया है, क्षयोपशम ज्ञान खंड खंड रूप जानती है। ये रसनेन्द्रिय का क्षयोपशम रस को जानेगा, रसनेन्द्रियावरण कर्म का क्षयोपशम होगा तो रस को जानेगा। वो जिस जिस संबंधी है उसी को जानती है क्षयोपशम, इसलिए खंड खंड। इसलिए कहा रस को जानने में अटकने वाला ज्ञान, एक रस में प्रवृत्त होने वाला ज्ञान, खंड खंड करके जान रही है और खंड खंड करके जानते हुए उसमें अटकती है, इस अपेक्षा से उसे क्षयोपशम भाव कह रहे हैं।
और हमारे में रस को जानने का वर्तमान ज्ञान का विकास, तो अकेले रस को जानने का ही विकास है क्या हमें? स्वभाव अकेला इतना है वर्तमान में, अकेले रस को जानने की शक्ति है कि सबको जानने की शक्ति है? हम तो सर्वज्ञत्व शक्ति वाले हैं, इसलिए ये हमारा स्वभाव नहीं है, पूर्ण जानने का हमारा स्वभाव है। इसलिए एक क्षयोपशम भाव, ये सब क्षयोपशमिक भाव है, इनका भी परमार्थ दृष्टि से आत्मा में अभाव है, क्योंकि आत्मा का स्वरूप परिपूर्ण ज्ञान है। इस स्वभाव की दृष्टि से देखा जाए अल्प ज्ञान का इसमें अभाव है। चैतन्य आत्मा पूर्ण ज्ञान की मूर्ति है, अतः अपूर्ण ज्ञान भी उसका नहीं है। इसलिए क्षयोपशम भाव का अभाव, और इसलिए भावेंद्रिय के अवलंबन से भी मैं रस को नहीं चखता, इसलिए रस से मेरा कोई संबंध नहीं है, इसलिए मैं अरस हूँ। इस प्रकार से चार हेतुओं की चर्चा अभी अपनी हुई, दो हेतु और इससे सूक्ष्म है, इसकी चर्चा अपन आगे कल करेंगे।